गुड मॉनिंग विध्यार्थी मित्रो दोरन नव विशय हिंदी पाट छ मेरी बिमारी श्यामाने ली तो विध्यार्थी मित्रो गया विडियो मा अपने जोयू के जे लेखग होई छे एमनी बिमारी पत्ते ए निर्भई होई छे एक कहे जे के सायद मैंने गांधी जे के ही लेख में कई पड़ा था कि बिमार होना अप्राध है हमें जो सरीर दिया गया है उसे हम स्वस्तन रखे तो हम अप्राधी तो है ही एक कहे छे के गांधी जी ए जे लेख माया एमने वांची भतू के आपनों जे सरीर भगवाने जे आप्यू छे एने आपने स्वस्त राखू जोईए अने जो न राखिये तो आपने अपरादी छे तेना विसे आपने बण्या त्यार बात ए भण्या हता के जे लेखा खोई छे एमने एक वार बहुवस ताव आवे छे ताव बहुवदारे पड़तो समय सुधी चाले छे 10 दीवस 20 दीवस मैना सुधी अने 2 मैना सुधी अने जुलाई आवी जाई छे एमनो ताव उतरतो नथी एमने खुबस बीमार पड़ी जाई चे त्यार बजी एमने जे ट्यूशन पड़ जवानू धतु नथी डिवस बस कुल मा भणाव पड़तो हतु अने सवार मा पड़ ए बिलकुल क्याई जता नही एमने ताव एटलो बदो हतो केक वार 101 अने 102 डिगरी ताव वधी गलो हतो आखुद सरीर एमनों कमजोर जई गलो हतु कोई कोई गवार एमने खासी आवधी हती दवा सोकिया दवा पाटु अने एक एमने पोम्योपैथिक दवानू पन इलाज करो हतो परन्तु ते बिमारी सारी थती नधी त्यार बाद एमने जिप श्यामा होई खे एक कहे चेके डौक्टरवीके मुखर जीना जूढे तमे जगाओ अने दवा लो त्यारे ए जी लेखक छे ए दवा लेवानू ना पाड़े चे त्यारे जी श्यामा होई छे ते कहे छे कि तमे जो दवा नई लाओ तोहू खावानू नई खाओ त्यार बाद तेमने ए कहे छे हवे आपणे आगनो पाड बणीशू खाना नहीं खाएंगी ब्रमास्त्र तो मानना ही था डॉक्टर मुखर जी को भई था कि मुझ पर श्वय का अक्रमन हुआ है नुसका उन्होंने लिख दिया और कुछ दिन चिंतामुक्त होकर पूरी तरह आराम करने का कहा नुसका मुझे मौद का परवाना लगा क्या मेरी बीदा का समय आ गया है क्या इतने ही धिनों के लिए आया था इतना ही गाना गुन गुनाते केवल इतना श्रम स्रंगस करने इतने दूख संकट उठाने स्वागत के ही साथ बीदा की होती देखी दयारी बंद लगी होने खुलते ही मेरी जीवन मदुशाला क्या मेने अपनी भविश्यवानी स्वयम कर दी थी सबसे मर्मवेधी प्रश्न था क्या सामा के भाग्या में वेदर्व अभी लिखा है हवे जे लेखक कहे चे के एमने जे मुखर जीवाई चे डॉक्टर एमने एक नुसको लखे ने आपे चे अने निश्चित थाई जाई चे चिन्ता मुख्त थाई जाई चे त्यार पात तोड़ा समय पची एमने एउँ लागे चे के मारो विदाईनों समय आवी गवचे मारू मृत्यू नजिक आवी गवचे अने मारा उपर जे आटलू बदू गीत गाणू चे नाटलू बदू दूख संकट आवी गवचे अने जे श्यामा चे एना जीवन मा विधर व्यत लखेलू चे के सुमारी जीवननी मदू साल आटले सुधी जहती आटलू जमारू जिवानू चे एउँ एमन मनमा लागे से मने से मुझे डर नहीं था वह मुझे कठिन भी नहीं लगा कठिन लगा मने के पहले जीना पूरे आराम के अर्थ होगे ट्यूशन छोड़ दू स्कूल से छुट्टी लेलू ज्यादा लू तो बगेर तनखा के लेने को तयार हूँ फिर घर का खर्च कैसे च कर दो सक्केव अजय में करने को कम नहीं है हवे लेखक कया जे के मने मरवा थी डर नथी लागतो परन्टु एपण कठीन चे अने कठीन के आम लागे जे तो एमने आराम नो अर्थ कारण के आमने टूशन छोडवा पड़े त्यार बाद स्कूल मा थी रजा लेवी पड़े औने रजा पन लई ले तो पछी एमने पैसा गरे आवे नई अने पैसा करे न आवे तो खर्ज के वी रीते चाल से एटली साली क्राम के वल अपनी तंखा के वल पर गर नहीं चला सकते हैं यह तलखा जे पैसा आवे जेना थी ए भर नथी चला भी सकता एटले कही जेके मारे तो चहूतो परषे जने घर नी सीती पची पगड़ी जाए अने मोगी मोगी जे दवाव आवे क्या थी आवसे एटले एमने चहुतो पड़ सेज श्यामा ने मेरी बीमारी सुनी तो काप उठी पर तुरन संबल भी गई द्रड भी हो गई जैसे अपनी पल भर में अनुबव कर लिया कि उसका कापना में सहन नई कर सकू कहे छे के जे स्यामा चे एने बीमारी साम्डी लिदी के कई बीमारी थे चे लेखक ने एडले एक कहे छे के संबली पण गई पर अनुबव मने कांप्पा माटे सहन न कर सकूंगा एनो उजे दर्ड चे हुँ सहन नई करी सकू इस खबर से मेरे माता पिता को लगवा सा मार गया पिता जी देरियवान व्यक्ति थे उन्होंने मुझसे कहा गबराओ नहीं हम घर बेचकर तुमारा इलाज करेंगे एमने जे माता पिता आता एमने लकवा मारी गयो अने जे एमना पिता जी हता ए धीरियवान आता एकदम मजभूत हता एडले एक कहे छे के हमें घर बे पिता जीरिवान व्यक्री से कुछ रुपे पड़े थे उनसे दवाई मंगा ली और चार पाइपर लेड़ गया श्यामा की सेवा साकर हो गई डाक्टर ने निसीद होकर आराम लेने के लिए कहा था जब बहुत कुछ करने को रहा था चिंता के लिए सबह ही कहा था अब तो चिंता ही चिंता करने को थी विशेश चिंता थी मुझे सीर पर जड़े कर्ज की मेरा इलाज हो नाई हो पर कर्ज की किस्ते तो चानी ही चाहिए उसकी नियमित अदाएगी के साथ मेरी सांग चूड़ी थी उसका जाना मेरे मरने से पहले ही मेरी मौत होगी हवे लेखा कहे चेके डॉक्टर ने से निसीद होकर आराम करवा माटे कहुँदू एटले एमने जे स्कूल हती एमा थी रजा ओपन लईली री हती अने जे पाईक जे चोपड वेची थी एना पैसा थी एवो दवा पन लईया आया अने जे खाटलो हतो एना ओपर सुई जता अने आराम करता पन ये मने एचीनता रहती के मारा माथा ओपर जे आ देउँ थाई गवेँचे एनँ हुं क्येमिरीतिना पूरू करिस एमने एमने चीनता रहती हती श्यामा के लिए पारधरसी दर्पन था उसने पुछा किसी बाद से चिंती थो चिंता ही खाती रहेगी तो दया का क्या लाप पहुचाएंगी दवा का क्या लाप पहुचाएंगी होवे कहे छे के तमें आटली बदी चिंता करो चो तो दवा तमने सु असर कर से मैंने कहा ट्रैकर्ट सोसाइटी के मुझ पर 400 कर्ज है करिब 100 अन्यमित्रों के उसने जो उत्तर दिया उससे में चौक पड़ा और सरसा उठकर उसे गुर कर देखने लगा जैसे स्यामा को एक बार फिर से पच्चानने की जरूरत है एक कहे से के ट्रैकर्ट जे सोसाइटी छे एनी जोड़े थी 400 रुपया अन्यमित्रों छे एना जोड़े थी 100 रुपया एटले आटलू बजू कर्ज धयू छे उसने कहा था कर्जों में तुम्हारे मरने के बाद भी उतार दूंगी तुम इसकी चिंता छोड़ो मैं सोचने लगा श्यामा ने वजरा ही अपने चाती पर रखकर यह वाक क्या कहा होगा मुझे चिंता मुक्त रखने को वह क्या नहीं कर सकती थी मरने के लिए जो मैंने अपने आपको छोड़ दिया था वह मुझे एक कदम एकदम गलत लगा मुझे अपने लिए नहीं तो श्यामा के लिए जीने की संगर्ष करना चाहिए ज़े लेखक चे कहा है कि मारे मारा माटे जिवू न जो यह पर जी श्यामा चे एना माटे मारे जिवू जो यहने कर्ज सहूं उतारी देश श्यामा के लिए मैंने जीवन में कुछ नहीं किया कभी करने का युग्या नहीं रहा अब यदि मैं उसे ऐसी सिती में छोड़ जाओ कि वह मेरे मरने पर भी मेरा कर्ज उतार किने की चिंता करे तो मुझे सा जदन्य अपरादी कौन होगा नहीं में श्यामा के लिए चिंताई नहीं छोड़ जाओंगा जीने का रास्ता खोजूंगा जीकर अपने चिंताई समाप्त करूंगा एक राज जैसे मेरे कानों में किसी ने कहा एक रास्ता अब भी है हवे कहे छे के हुँ सामा माटे जीविस अने एना हुँ मर्या पची पन एनी उपर आटलू कर्ज राखो अने एक एटली सारी छे के आटलू कर्ज उतारवा माटे पन तयार छे तो मारे हवे एनी माटे जीवू जोई अने हुँ जीविनाज आ चिंता दूर करीश पंदर दिन के ही इलाज में अपना बटुवा खाली हो गया था मैं कदा भी नहीं चाहता था कि पिता जी गर को हाथ लगाए अपनी वृद्धा वस्ता में सांती से बैठने को चाहे उनको भूखे नंगे ही बैठना पड़े उन्होंने एक सरंस्तल बनाया था मैं उससे उन्हें वंचित करने का कारण नहीं बनना चाहता था पर यही भी नियमित का व्यांग है कि मेरे पिता माता दोनों में से किसी को अपनी छत के नीचे अपनी अंतिम स्वासे छोडने का योग नहीं बना था ना जाने राम कहा लागे माटी पर उस समय में कैसे जानता एक काये छे के हवे पईसा खला स्याता पंदर दीवा सुधी औने पिता यू नतो चातों के पिता जीजे छे एक घर ने हाथ लगावे एडले के गर वेची नाके एडले काये छे के एमने वृद्धा वस्ता मापन ए हमने मर से नहीं और एक दिन मुझे वह रास्ता दिखाई दिया जिस पर अपने बल पर चरकर में अपनी चिंताय समाप्त कर सकता था किसी के लिए विशेशकर स्यामा के लिए मैं कोई चिंता नहीं छोड़ूंगा इस अंकलब ने मुझे द्रश्टी भी दी बल भी दिया मै यह ने डॉक्टर बीके मुखर जी के पास जाकर कहा डाक्टर साहब आपका इलाज बहुत महेंगा है मेरे पास आपके इलाज के लिए पैसे नई है अने जाय थे रास्त देखायो औने डॉक्टर जोडे जाय थे डॉक्टर दोकटर मुखर जी ने कहे चे न्यूंध ब कहे चे के तमारो इलाज जे जे पेसा जे पारी थे वद्धाज गारी देशुरा, इसके पूर्वकी में कुछ और कहूं या अपने बधनाम होफट स्वबा से कहा पैसा नहीं है तो जाओ मरो सु कहें छे के पैसा ना होए तो तमें जाओ मरो यू डॉक्टरे कहीं दिदू मुझे जीवन में चीनों तो ही बल मिलता है वह यदि मुझसे बरस जीने का आसिरवाब भी दे दे तो सो बरस जीवाब ना कहे छे के आशिरवाब अपी दे तो साई जीने के लिए संगर्श करने का मुझे इतना बल न आता जितना मैंने उससे जाओ मरो सब्दसे संचे कि आया एमने कहुँ डॉक्टरे के जाओ मरो एटले एमनामा हिम्मत आवी गई आने कहे छे कि एमने आवो कहुँ तो मारामा पन संगर सवे आवी गईो छे लड़कपन में मेरे पड़ोसी बावु मुक्ता प्रसाद ने लुई कुने की पानी के इलाज से मुझे परिचित कराया था मेरी ऐसी बिमारी के लिए एठंडे पानी के टप से बैट कर सीटर बात लेने का विदान था एलोपेती में क्षय के रोगी को दूद गी, मक्खन, अंडा अधिक से अधिक स दिया जाता था पुने के इलाज में चिकना मना था सिर्फ कच्ची सबजिया, फल, भीगे चने, गेहू, आधी पर रहना था हवे काया ची के जे एलोपेती मां जे शॉय नो रोग होय यही इलाज तो मेरी स्थीती अनुकुल था और काम का साधारन किये जाना था मैंने बिके मुखर जी का नुसका फाट डाला और कुने के अनुसाज सिट्ज बात आरम किया तदन सार खुराक आधी रखी स्कुल भी जाने लगा केवल रात वाली टूशन छोड़ दी उसका मुखजा एक तरफ से किता होगी विक्री से मिल जाता श्यामा ने मेरा विरोध न किया जीवन बर में जिस रास्ते पर चला उसे स्वस्तित पंथर कहा और मेरे पीछे चली मेरी स्टनान चिकित्सा के सबन में भी वह प्रती दिन अपनी सेवा सयोग देती रही सबसे अधिक अपने इलाज बल से उसने मुझे अपने रास्ते पर न ठहयर ने दिया वह था कि जितने दिन मेरा इलाज चलता रहा उसने अपने सारे रोगों के जैसे किल दिया और कभी एक उंगली दुखने की भी सिकायर उसने नाकी हवे इया एव कहेछे कि जे श्यामा है एने बहुवज एमनों साथ आपने जे बिमारी हती एमा पने जे साथ आपने जे नुसको आपने थो एमना जे मित्र एश पहला आज मा आएू अने जे खावानू कहिऊ अफ्स अबी जता हाथा अने जे श्यामा आती जे एपन पूबज पूरो आपती हथी सायद उसके प्रती इस निशीत ताल ने मुझे अपने रोगों से लड़ने का जितना बल दिया उतना किसी चीज ने नहीं इस आत्मा नियंत्रण, आत्मा निग्र, इच्छा बल, हट योग की समझ में नहीं आता उसी क्या नाम दू, बड़ी महिगी किम्मत उसने चुकानी पड़ी, अपने शोय जवर से पोणता मुझत हो जिस दिन मेंने सामन्यत बोजन किया 15 एपरिल 1936 को ठीक उसी दिन वह चार पाईपर गिरी और फिर न उठे पहँ जिस्यामा चे, एमने जे एमनों रोग अतोरक्ष ए, एमनों जे ताव हतो, एमां एमने बहुआज मदद करी श्यामा है बहुआज अने छेले एमनुं जे आत्मा नियन्तरन अने आत्मा निग्रा इच्छा बढ़ हतु ये अमने फुबज अमने साथ हाप्यों श्यामा है अने एक दीवस सुथाएचे तो येमने जी सामन ने बोजन लेचे पछी त्यारे 15 एपरीर 1936 मा ए जी श्यामा होएचे ए चार पाई उपर पड़ी जाएचे अने पछी क्यारे उड़ती नथी त्यारे 260 दीवस बराबर रो सया पर पड़े रहिने के बाद सर्तर नवेंबर 1936 को उसने अपना सरीर छोड़ दिया एटले के ए श्यामा छे ए मरी जाएचे श्यामा के और अपने विवाहे जीवन के अंतिम 18 महिनों में और उसे दोनों को मौत के सार संगर करना पड़ा मेरे संगर्ष में श्यामा ने अपनी इतनी आंत्रिक मंगल कामना दी इतना सयोग दिया इतनी अपनी सेवा दी इतना अपने को दिया इतना अपनी और से मुझे चिंता विमुक्त रखा कि मैं उस संगर्ष में विजई हुआ पर उसके संगर्ष में बहुत मैंने अपनी सुपकामना दी, बहुत सयोग दिया, बहुत सेवादी, बहुत अपने को दिया, पर वह पराजित हो गई, संभवत एक मोर्चे की कमजोरी से वह मेरे विशयक में मृत्यू के अमती सासो तक चीनता विमुक नहीं हो सकी हवे एक कहे छे के जे श्यामा होई छे एक दिवस, ए एनू मृत्यू थाई जाये छे, एने बहुत साथ आप्यों जे लेखक से एना भीमारी मा, परन्तु ए एक दिवस एनो स्वास छोडी दे छे अने ए मृत्यू थाई जाये छे, त्यारे लेखक कहे छे के एने बहुत मारी स পুেরে